हेलो दोस्तों, Shikha ki Rasoi में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सभी को पसंद आने वाला मैंगो शेक। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे मैंगो। तो यहाँ मैंने एक मैंगो जिसका मैंने तीन पीस में काट लिया है। अब इसका हम पल्प निकालेंगे। तो एक चाकू की सहायता से इस तरीके से इसको हम काटेंगे। ऐसे ये इजीली इसका पल्प निकल जाता है। देखिए, अब एक बर्तन लेंगे और चम्मच की सहायता से इस पल्प को बाउल में निकाल लेंगे। तो ये हमने पल्प निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर जार और उसमें जो मैंगो पल्प है डाल देंगे उसको। इसके बाद हम लेने वाले हैं चीनी। तो शुगर की मात्रा हमें जैसा मीठा पसंद हो, ज़्यादा या कम, उस हिसाब से हम इसमें डालेंगे। तो यहाँ मैंने तीन चम्मच चीनी डाला है। अब मैं डाली हूँ एक गिलास ठंडा दूध। अगर आप देखें तो ढाई सौ एम एल इसको इसमें डाल देंगे। उसके बाद आधा छोटा चम्मच छोटी इलायची पाउडर, आधा छोटा चम्मच केवड़ा जल जिसको हम गुलाब जल भी बोलते हैं, आइस क्यूब। अब इन सभी को डाल के मिक्सर ग्राइंडर जार को बंद करेंगे और एक मिनट तक ग्राइंड करेंगे अच्छे से। तो ये एक मिनट तक ग्राइंड होने के बाद देखिए मैंगो शेक बन के रेडी है। अब इसको सर्व करते हैं। तो ग्लास के अंदर इसको डाल देंगे। अब मैंने यहाँ लिया है पाँच से सात पिस्ता, इसकी बारीक कटे हुए, इसको हम इससे गार्निश कर देंगे अच्छे से। तो मैंगो शेक बना के हमारा रेडी है। आप इसको ट्राई करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.